नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे हैं A2Z process। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों बिना आधार OTP के Ayushman Bharat हेल्थ कार्ड को हम कैसे बना सकते हैं फेस स्कैनिंग करके। तो दोस्तों अगर आप बिना आधार OTP के आयुष्मान हेल्थ कार्ड को बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो के लास्ट तक आपको बने रहना है। इस वीडियो में पूरा डिटेल्स में आपको स्टेप बाय स्टेप करके बतलाने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों बिना आधार OTP के Ayushman Bharat हेल्थ कार्ड बनाने के लिए सबसे पहले अपना किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर में आपको टाइप करना है setu dot P M J A Y dot government dot in. इस प्रकार से आपको टाइप करना। टाइप करने के बाद सर्च के बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों Ayushman Bharat कार्ड का ऑफिशियल वेबसाइट जो कि इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों जैसे आप इस प्रकार से नीचे आते हैं दोस्तों यहाँ पे देखिए तीन स्टेप दिया गया है, तीनों स्टेप को आपको फॉलो करना होगा। तो पहला स्टेप में जो है कि सबसे पहले अपना अकाउंट को क्रिएट करना होगा और दूसरा स्टेप में जो है कि अपना ई केवाईसी करना होगा और तीसरा स्टेप में जो है कि आपको जब आयुष्मान कार्ड बन जाता है तो आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले जो है कि पहला स्टेप को आपको फॉलो करना होगा, रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक करके अपना अकाउंट को क्रिएट कर लेना होगा। और दोस्तों अकाउंट क्रिएट करते समय जो कि आधार OTP आपसे पूछा जाएगा और आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो दोस्तों यहाँ पे जो है कि आपके फैमिली में किसी का भी अगर आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है उनके नाम से आपको एक अकाउंट को क्रिएट कर लेना है। और जब आपका अकाउंट बन जाता है उसके बाद आपको क्या करना होगा, डू योर केवाईसी के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार के पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है। तो सबसे पहले इस पेज में अपना मोबाइल नंबर को टाइप करना है, उसके बाद साइन इन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद वेरीफाई के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पर एक OTP को सेंड किया जाता है और उस OTP को इस बॉक्स में टाइप कर देना है। उसके बाद वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों OTP वेरीफाई सक्सेसफुली हो जाता है। उसके बाद ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस प्रकार का एक पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है और इस पेज में सबसे पहले आपको क्षेत्र को सिलेक्ट करना होगा कि कौन से क्षेत्र से आप हैं, अर्बन क्षेत्र से हैं या फिर रूरल से हैं। यहां से आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद इस बॉक्स में अपना स्टेट का नाम को सिलेक्ट करना है और इस बॉक्स में अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम को सिलेक्ट करना है और इस बॉक्स में अपना ब्लॉक के नेम को सिलेक्ट करना है और इस बॉक्स में अपना विलेज के नेम को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए आपके गांव का पूरा लिस्ट जो है कि इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है और इस लिस्ट में सबसे पहले अपना नाम को खोज लेना है। और नाम खोजने के लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, तो इस बॉक्स में सबसे पहले अपना नाम को टाइप करना होगा। तो जैसे दोस्तों यहाँ पे नाम को टाइप किए तो यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर में नाम जो कि आपको देखने के लिए आपको मिल जाएगा।
तो सबसे पहले इस प्रकार से आपको ए साइड में आना है और यहाँ पे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको देखने के लिए मिल जाएगा कार्ड स्टेटस और यहाँ पे देखिए कार्ड स्टेटस आपको दिखा रहा है कार्ड नोट मेड, यानी आपका कार्ड बना हुआ नहीं है। दोस्तों कार्ड बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, तो व्यू के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों बेनिफिशियरी का पूरा डिटेल जो कि इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इस प्रकार से क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार का एक पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है और इस पेज में आपको डिटेल्स को फिलअप करना होगा। जो भी आपके आधार कार्ड पे दिया हुआ है उसी चीज को आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा। तो सबसे पहले इस बॉक्स में जो भी आपके आधार कार्ड पे नाम है उस नाम को इस बॉक्स में टाइप कर देना है और इस बॉक्स में जो भी आपके आधार कार्ड में गार्जियन का नाम है इस बॉक्स में आपको नाम को टाइप कर देना है। उसके बाद यहाँ से आपको जेंडर को सिलेक्ट कर लेना है और इस बॉक्स में जो भी आपके आधार कार्ड पे डेट ऑफ बर्थ दिया हुआ है उसी को आपको यहाँ से सिलेक्ट करना होगा और इस बॉक्स में एक मोबाइल नंबर को टाइप कर देना है और इस बॉक्स में अपना एरिया का पिन कोड नंबर को टाइप कर देना है। उसके बाद इस बॉक्स में अपना आधार नंबर को टाइप कर देना है। और दोस्तों आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए दोस्तों यहाँ पे देखिए पांच ऑप्शन दिया गया है, पांच ऑप्शन से आयुष्मान कार्ड को आप बना सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बतला, अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है तो OTP को आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पे देखिए लास्ट में एक ऑप्शन दिया गया है फेस, इस वाले ऑप्शन को आपको सिलेक्ट कर लेना है। और सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, स्कैन योर फेस, इस पे जैसे आप क्लिक करते हैं तो कैमरा जो है कि आपके मोबाइल का ओपन हो जाएगा। उसके बाद जो है कि आपको जो है कैमरा के सामने आपको देखना है। उसके बाद जो भी आपके आंख का जो रेटिना है उसको यहाँ पे स्कैन किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपके आधार कार्ड का जितना भी होगा डिटेल्स वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। और फिर उसके बाद जो कि आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है कि पूरा डिटेल्स आपको देखने के लिए आपको मिल जाएगा। जो आपके आयुष्मान कार्ड में नाम है वो आपका डिटेल्स देखने के लिए मिलेगा और जो आपका आधार कार्ड में डिटेल्स वो दोनों मिलकर आपको यहाँ पे देखने के लिए आपको मिल जाता है। उसके बाद दोस्तों एक डिक्लेयर का बॉक्स दिखेगा, उस बॉक्स को आपको टिक आउट कर देना है। उसके बाद जो कि एक आपको डॉक्यूमेंट को अपलोड करना होगा। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आधार कार्ड को आपको स्कैन करके आपको अपलोड कर देना है। उसके बाद फिनिश का एक ऑप्शन दिखेगा, फिनिश वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। और जैसे आप क्लिक करते हैं तो वैसे आपको एक रेफरेंस आईडी आपको देखने के लिए आपको मिल जाएगा। इस प्रकार से आपको देखने के लिए आपको मिल जाएगा। दोस्तों मेरे पास जो कि डाटा नहीं था इसलिए मैं आपको पूरा प्रोसेस करके नहीं दिखाया हूं। अगर आप इस प्रकार से करते हैं तो बिना आधार OTP के यहाँ पे Ayushman Bharat कार्ड यहाँ पे बन जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।